वेल्कम बाक तो माई चानल सी एस्टुएंट्स एंड होप याल गूँग गूट गूद्स एस्टुएंट्स बहुत सारे स्टुएंट्स अभी पैनिक क्रेट खर रहे हैं रिजल्ट्स को लेगर करके रिजल्ट्स आज की डेट में एक बात इश्चुज बन चुका हैं बहुत सारे पैनिक क्रेट कर रहे हैं तो अभी इस्टुएंट्स का बहुत सारा मेरे पास मैसेज इतना हैं इन बॉक्स बर चुका है मेरे टेलिग्राम्स मेरे अपने पर्सनल इंस्टा पे भी मुझे बहुत सारे मैसेज दिये जा रहे हैं सर प्लीज इस रिजल्ट का क्या रहेगा फाउंडेशन, इंटर, फाइनल्स वेगरा और मैं अल्ड़ी इस पर परले से वीडियो बना चुक हूँ मैं ये वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था ये वीडियो मुझे बनानी ही नहीं थी लेकिन पता नहीं क्यूँ मेरे अंदर से ये चीज निकल के आई है यार ये चीज मुझे अटलिस्ट बताना चाहिए क्योंकि काफी सारे students बहुत सारे panic rate कर रहे है और ये पहली बोल दो disclaimer मेरा यही है कि ICI का official announcement अभी तक www.ici.org पर नहीं है बिल्कुल भी नहीं है ये जो चीज बिल्कुल निकल के आ रही है ये चीजें कहीं से मुझे पता लगी है तो मैं आपको बता रहा हूँ right students मैं simple से आपको इतना बताना चाहता हूँ कि इस students का कहना ये है आज की rate में कि sir near to close January हम जा रहे हैं और first February में या first week of February में for CA final as well as the CA inter and foundation respectively results की date हमारे respected council member धिरज कंडेलवाल जी ने भी एक tweeters पे tweets किया था तो उसका क्या रहेगा अगर ये first February तो हमारा आ ही रहा है so my loving students मैं आपको इसमें बताने जा रहा हूँ आप ध्यान से सुनिएगा और मैं आपको दिखाने भी जा रहा हूँ कि क्या as per IEC vice president और exam committee members ने ये जो एक तरसे बताया है at least उसके बारे में discuss करने जा रहा हूँ कि tentative results rates क्या हो सकती है और definitely मैं practically discussion करूँगा तो इससे पहले मैं आपको बता हूँ चैनल को subscribe अगर नहीं किया तो please channel पर नहीं है तो subscribe जरूर कर लिजे like, share, comment जरूर करना इसलिए बोलता हूँ because आप appreciate और motivations मिलता है चीजों से so my loving students without wasting your time we right now we are discussing the tentative results rate क्या हो सकती है as per vice president and exam committee member so my loving students ये है tentative results rate as per CA Nirajan's vice president and CA Prasanna Kumar exam committee member CA final 1st February CA inter 6th February foundation 6th February in the above tentative dates CA inter dates has been confirmed tentative dates CA inter date has been confirmed from the two independent sources which makes it hashtag ICAI so students एक बात हमेशा मैं ध्यान आपको लिखना है दिखवाना चाहता हूँ आपको पता हो 50 days का ICAI ने results जो usually आता है वो 50 दिन के अंदर आता है ठीक है? 50 days में results आता है 50 days अगर आप count करेंगे be practical अगर आप देखो कि 14 December को मारे foundation के exam end up हुए थे और 14 December के बाद अगर आप 50 days महा से count करेंगे from the end of the 14th day of the December right so it will be it will be the 14th of February that is the 60 days from the 14th of December if we have cut down the 10 days from the 14th of February if we have cut down the 10 days from the 14th of February then it will become it will come that is 4th February so my loving students single cut off date आप ध्यान रगना कि results आपका first to 4 February तक बिल्कुल declare हो जाएगा यह मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ICI के कर हम साब से चलें क्योंकि Digital Evaluations के चलते यह थोड़ा सा Administrative Issues और Logistic Issues आए हैं उसके चलते रिजल्स लेट हुआ हैं और accordingly जो Digital Evaluations में हमारे रिजल्स थोड़े से जल्दी आने थे वो लेट हुए हैं लेकिन 50 days का जो टाइम होता है वो 4th February तक आपके सब के सब रिजल्स आपके डिकलेर हो जाएंगे लेकिन Final के 1st February C.E. Inter 6 February Foundation 6 February यानि कि Inter और Foundations का रिजल्स सेम डेट पे आने वाला है यह भी आप याद रखना So my loving students, hope this video will always help you and please share this video max to max जितना भी हो सके आप अपने friends के साथ, click के साथ share कीजिए ताकि उनको भी help हो सके और अगर चानल सब्सक्राइब नहीं किया तो चानल को जरू सब्सक्राइब